मैं कविता आपको हिंदुस्तान की सरकार के उपर सुनाना चाहता हूँ क्योंकि 2014 में मैंने ननेरिंद्र मोदी जी के समर्थन में बहुत सारी कविताइं लिखी थी आपने यूट्यूब पर सुनी भी होगी लेकिन मेरे कुछ प्रश्ण है हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री से कुछ काम उन्होंने बहुत अच्छे किये और कुछ काम ऐसे हुए जो अभी तक नहीं हुए मैं कविता उन कामों पर आपको सुनाना चाहता हूँ आपको लगे कि इस बालक ने ठीक लिखा है तो आप सबका समर्थन चाहता हूँ सुनने की कोशिस करना वरना मैं चार पंक्तियां सुना की बैठ जाओंगा मुझे कोई शोक नहीं है तुम हो फिर भी खेतों में ये सूखा क्यों है मूदी जी तुम हो फिर भी खेतों में ये सूखा क्यों है मूदी जी तुम हो फिर भी महंगाई की मार पड़ी है मूदी जी और गरीबी धनवानों के बार खड़ी है मूदी जी तुम हो फिर भी व्यापारी की आँखे नम है मूदी जी और गरीबों की ठाली में रोटी कम है मूदी जी और गरीबों की ठाली में रोटी कम है मूदी जी और गरीबों की थाली में रोटी कम है मोदी जी तुम हो फिर भी रोज तिरंगा जलता क्यों है मोदी जी तुम हो तो तुम हो फिर भटकल का राशन चलता क्यों है मोदी जी इतने नाव डुबाने वाले खेता क्यों है मोदी जी तुम हो तो ये लालू जेसे नेता क्यों है मोदी जी तुम हो तो ये लालू जेसे नेता क्यों है मोदी जी तुम हो तो गुंडो तुम हो फिर भी गुंडो का ये शाशन क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी ओवेशी का भाशन क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी चोर लुटे रादी रात को जाग गया तुम हो फिर भी माल्या हमको आख दिखा कर भाग गया तुम हो फिर भी माल्या हमको आख दिखा कर भाग गया एक पंगती पढ़ता हूं मैं आपकी बीच में वादे पर वादे किये भाजप्पा की सरकारने की हम आएंगे तो ये काम करेंगे हम आएंगे तो राम मंदिर बनाएंगे तीन साल हो गए वादा अभी तक कदूरा है मैं मोदी सरकार से प्रश्ण पूछने की कोशिस करता हूँ मैं किसी भी पार्टी का आदमी नहीं हूँ कॉंग्रेस का तो मैं बिलकुल भी नहीं मायावती का भी नहीं मैं आदमी किसी भी पारिती का नहीं हूं उसलिए आप मेरा समर्थन करना मैं आपको सुनाने कि कोशिस करता हूं क्या हिंदुस्तान ने सिवादे किये मोधी सरकारने की हम आयेंगे तो राम من्दिर बनाएंगे लेकिन राम من्दिर नहीं बना अगर मैं प्रश्ण पूछूं वो सीधा 56 इंच की छाती पर लगे क्योंकि मैं बड़ा दुखी हूं हिंदुस्तान में कोई वी रस्का कवी होता है सबने कॉंग्रेस के खिलाब कविताएं लिखी कॉंग्रेस पे उंगली उठाई लेकिन मोदी सरकार पर कोई नहीं बोला मैं प्रश्ण पूछने की कोशिश करता हूं तुम हो फिर भी ओखल में अपना सर क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी तुम हो फिर कश्मीरी पंडित बेगर क्यों है मोदी जी तुम हो तो काना की छाती फढ़ती क्यों है मोदी जी तुम हो तो गो माताब तक कटती क्यों है मोदी जी तुम हो तो और तालिया और तेज करना इस सवाल पर तुम हो तो काना की छाती फढ़ती क्यों है मोदी जी तुम हो तो गोमाता अब तकड़ती क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी जनता का ये हाल क्यों है मोदी जी दशरत नंदन शिरी राम तिर पाल में क्यों है मोदी जी दशरत नंदन शिरी राम अभी चार दिन पहले कश्मीर में PDP के एक विधायक ने कहा PDP का एक PDP पार्टी है कश्मीर में उसका विधायक बोला कि सेनिकों की बंदूकों से मरने वाले आतंकवादी हमारे भाई है अगर PDP का विधायक ये बोलता है कि सेनिकों की बंदूकों से मरने वाले हमारे भाई है तो फिर देश में जो सेनिक मर रहे हैं वे कौन है या तो उसी दिन भाजप्पक की सरकार को PDP से गठबंदन तोड़ लेना चाहिए था लेकिन गठबंदन नहीं तूटा आज भी चल रहा है तब फिर मैं सवाल पूछने की कोशिश करता हूँ तुम हो तुम हो फिर भी तुम हो फिर भी कितनों का सिंदूर धुल गया मोदी जी तुम हो फिर भी कितनों का सिंदूर धुल गया मोदी जी तुम हो फिर भी आदी रात को कोट खुल गया मोदी जी तुम हो फिर भी तुम हो फिर सापों के तन पर चंदन क्यों है मोदी जी तुम हो फिर ये धारा तीन सो सत्तर क्यों है मोदी जी तुम हो फिर ये धारा तीन सो सत्तर क्यों है मोदी जी तुम हो तो फिर सेनिक कूपर पत्थर क्यों है मोदी जी तुम हो तो फिर धारा तीन सो सत्तर क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी सेना पर ये पत्थर क्यों है मोदी जी सेनिक की पतनी की तूटी पायल क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी मा के रक्षक घायल क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी फूलों पर ये काटे क्यों है मोदी जी गांधी जी के गालों पर ये चाटे क्यों है मोदी जी गांधी जी के गालों पर ये चाटे क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी सेना का अपमान क्यों है मोदी जी पूरे सदन की तालियां चाहता हूँ अगर आपके दिल पे लग जाए तो तुम हो फिर भी सेना का अपमान क्यों है मोदी जी तुम हो फिर भी सेना का अपमान क्यों है मोदी जी तुम हो तो फिर अब तक पाकिस्तान क्यों है मोदी जी तुम हो तो फिर अब तक पाकिस्तान क्यों है मोदी जी तुम हो तुम हो फिर भी कितनों का सिंदूर धुल गया मोदी जी मैं कविता की आखरी लाइने आपको सुनाना चाहता हूँ आपको लगे कि ठीक मैंने बात कही है तो सब की तालियां चाहता हूँ आप अंतिम पंक्तियों पेस बालक को विजा करना तुम हो फिर भी कितनों का सिंदूर धुल गया मोदी जी तुम हो फिर भी आदी रात को कोट खुल गया मोदी जी सेन की कुरबानी पर ये निंदा कियो है मोदी जी तुम हो तो फिर दाउद अब तक जिन्दा क्यों है मोदी जी तुम्हों तो फिर दाओ गुए अपता गजी